आप देख रहे हैं chauhan videos और आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि, कि IGNOU से GRADUATION करने के बाद BA BCom BSc करने के बाद सरकारी नौकरी में हायर एजुकेशन के लिए ENTRANCE EXAM जो होते हैं उनमें और यूजीसी की तरफ से और बाकी यूनिवर्सिटीज़ की तरफ से जो SCHOLARSHIP बांटी जाती है उनके लिए आप एलिजिबल होते हैं या फिर नहीं। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तीनों के ऊपर हम बात करेंगे, तो आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखें, ध्यान से देखें। वीडियो की शुरुआत से पहले इस इंपॉर्टेंट अपडेट को आप जरूर देखें। मैं लेकर आया टॉप एजुकेटर्स के टॉप बैचेज जो कि 29 दिसंबर 2021 से शुरू हो रहे हैं। SSC CGL and CHSL batch 2021-2022 exam के लिए 29 दिसंबर 2021 से शुरू हो रहा है। GK GS batch for SSC exams, SSC MTS batch 2021-2022 exams के लिए, SSC stenographer batch 2021-2022 exam के लिए, SSC CPO batch 2021-2022 exam 29 दिसंबर 2021 से शुरू हो रहा है। Unacademy का आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेने पर आपको प्रायोरिटी दी जाएगी डाउट सॉल्विंग में और लाइव क्लासेस में रेज हैंड फीचर में आपके क्वेश्चंस को प्रायोरिटी बेसिस पर सॉल्व किया जाएगा। आज का डाउट फीचर जिसमें आप डाउट एंड सॉल्यूशन पर क्लिक करके अपना जो भी डाउट है उसको पूछ सकते हैं। डाउट की जो इमेज है उसको क्लिक कीजिए और वहां पर अपलोड कर दिए और एक्सपर्ट जो है आपके क्वेश्चन का आंसर देंगे। Test series for SSC aspirants, SSC aspirants के लिए फ्री और प्लस दोनों टेस्ट सीरीज अवेलेबल है। एसएससी एस्पिरेंट जो इसका जरूर लाभ उठाएं। रेज हैंड फीचर के जरिए आप लाइव क्लासेस में अपने डाउट्स को पूछ सकते हैं और उनका सॉल्यूशन पा सकते हैं। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड मैराथन होने वाला है 26 दिसंबर 2021 को 12 बजे 50 मिनट में 30 क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। और रीजनिंग मैराथन होने वाला है 40 मिनट का होने वाला है, 30 क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे 2 जनवरी 2021 को 2022 को 12 बजे। 1 करोड़ तक की SCHOLARSHIP दी जाती है इसमें और हिंदी और इंग्लिश दोनों में ये अवेलेबल है। 100% SCHOLARSHIP मिलेगी उनको जिनकी 1 से 3 तक रैंक आएगी और इस तरीके से आपको 1 करोड़ तक की SCHOLARSHIP बांटे जाने वाली है। तो आप PC2021 code का इस्तेमाल कीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और एसएससी कॉम्बैट जरूर दीजिए। में लेकर आया दिसंबर ऑफर जिसमें एसएससी का 1 साल का सब्सक्रिप्शन लेने पर आपको 4 महीने का सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री मिलेगा। 24 महीने 2 साल का सब्सक्रिप्शन लेने पर आपको 8 महीने तक का सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री मिलेगा। ऑफर 28 और 29 दिसंबर के लिए वैलिड है। अगर आप Unacademy का प्लस सब्सक्रिप्शन लेना चाह रहे हैं तो मेरे कोड PC2021 का इस्तेमाल करने पर आपको मिलेगा एक्स्ट्रा 10% डिस्काउंट, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। All set, let's crack it. Video की शुरुआत करते हैं। यहाँ पर GRADUATION का मतलब है BA BCom BSc से। पहले IGNOU 10th के बाद आपके लिए बीपीपी एक प्रोग्राम भी करवाता था, बैचलर प्रिपरेटरी प्रोग्राम, जिसमें 10th के बाद अगर आप 6 महीने का उस कोर्स को कर लें तो उसके बाद फिर आप IGNOU से BA BCom BSc में एडमिशन ले सकते हैं। अब उस कोर्स को बंद कर दिया गया है। अब 12th के बाद आपको GRADUATION में आप एडमिशन ले सकते हैं, IGNOU में BA में ले सकते हैं, BCom में ले सकते हैं, BSc में ले सकते हैं, डिप्लोमा भी होता है, सर्टिफिकेट भी होता है। और BA BCom BSc के बाद आप MA MCom में भी IGNOU में एडमिशन ले सकते हैं, MSc में भी एडमिशन ले सकते हैं। BCA M, MCA भी IGNOU करवाता है और MBA का और PhD का ENTRANCE EXAM होता है। तो IGNOU से अगर आप BA BCom BSc कर लेते हैं तो उसके बाद आप बिल्कुल एलिजिबल होते हैं, चाहे एसएससी का कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल का सीजीएल एग्ज़ाम हो या फिर RAILWAYS का कोई एग्ज़ाम हो जिसमें योग्यता मांगी गई है BA BCom BSc यानी कि आपकी GRADUATION की योग्यता मांगी गई है, तो उसमें आप बिल्कुल एलिजिबल होते हैं। चाहे बैंक पीओ का एग्ज़ाम हो, बैंक के अलग अलग लेवल के एग्ज़ाम होते हैं, RAILWAYS का कोई एग्ज़ाम हो, कोई पुलिस का एग्ज़ाम हो, या फिर पीसीएस या फिर यूपीएससी का एग्ज़ाम हो। यूपीएससी सिविल सर्विसेज एग्ज़ाम के लिए भी GRADUATION मांगी जाती है, तो आप IGNOU से GRADUATION करने के बाद यूपीएससी सिविल सर्विसेज का एग्ज़ाम बिल्कुल दे सकते हैं, आप उसके लिए एलिजिबल होते हैं। साथ में जो पीसीएस होते हैं, स्टेट पीसीएस जो होते हैं अलग अलग राज्यों के, उनमें भी GRADUATION मांगी जाती है, तो वो GRADUATION आपकी BA BCom BSc की जो IGNOU से आप करवाते हैं उसके उसको GRADUATION माना जाता है और उसके बेसिस पर आप उन सभी फॉर्म्स को भर सकते हैं। तो IGNOU की जो डिग्री होती है वो पूरी तरीके से एलिजिबल होती है। कहीं पर भी आपको कोई सरकारी नौकरी का एग्ज़ाम देना हो, BA BCom BSc के बेसिस पर देना हो या फिर एमए एमकॉम के बेसिस पर देना हो, तो उन सभी के लिए आपको जो IGNOU की डिग्री होती है वो पूरी तरीके से मान्य होती है। उसके बाद अब बात करते हैं ENTRANCE EXAM की। तो ENTRANCE EXAM जो होता है हायर एजुकेशन के लिए, उसमें भी IGNOU की डिग्री जो होती है वो मान्य होती है। लेकिन यहाँ पर ये देख ध्यान में रखने की ज़रूरत है कि ENTRANCE EXAMS की योग्यता जो होती है हर ENTRANCE EXAM की वो अलग अलग होती है। कई ऐसे ENTRANCE EXAM भी होते हैं जहाँ पर सिर्फ रेगुलर यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स को ही लिया जाता है और IGNOU एक ओपन यूनिवर्सिटी है जहाँ पर इस तरीके से अगर डिफ्रेंशिएट किया गया होगा कि हमें सिर्फ फेस टू फेस मोड में पढ़ाई करने वाले स्टूडेंट ही चाहिए, यानी कि रेगुलर बोर्ड वाले स्टूडेंट चाहिए, तो वहाँ पर IGNOU के स्टूडेंट को जो है वो बैठने नहीं दिया जाएगा। लेकिन जहाँ पर जनरल सिर्फ डिग्री मांगी गई है कि आपके पास GRADUATION होनी चाहिए, वहाँ पर आप IGNOU के सभी स्टूडेंट जो है वो एलिजिबल होते हैं। IGNOU जो है एक ओपन यूनिवर्सिटी है और रेगुलर यूनिवर्सिटीज़ वो यूनिवर्सिटीज़ होती हैं जैसे दिल्ली यूनिवर्सिटी, जहाँ पर आप रोज़ मंडे से फ्राइडे आपने कॉलेज जाते हैं और कॉलेज जाकर पढ़ाई करते हैं, ठीक। उसके बाद जो SCHOLARSHIPS होती है, SCHOLARSHIPS, हर SCHOLARSHIP जो होती है उसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो होता है वो अलग होता है। अगर वहाँ पर सिर्फ आपके डिग्री मांगी गई है कि आपके पास ये योग्यता होनी चाहिए कि आपने BA किया हुआ है सिक्सटी परसेंट मार्क्स से या सेवेंटी परसेंट मार्क्स से, तो उसके लिए आप एलिजिबल होंगे। लेकिन कुछ ऐसी SCHOLARSHIPS भी होती हैं जहाँ पर सिर्फ वो SCHOLARSHIPS रेगुलर स्टूडेंट्स के लिए ही होती हैं। तो आप अगर कोई रेगुलर स्टूडेंट्स के लिए SCHOLARSHIP है तो उसमें तो आप एलिजिबल नहीं होंगे क्योंकि आपने IGNOU से किया और IGNOU एक ओपन यूनिवर्सिटी है, लेकिन बाकी सभी के लिए आप एलिजिबल होंगे। तो IGNOU से GRADUATION करने के बाद BA BCom BSc करने के बाद आप सभी तरीके की सरकारी नौकरी के लिए तो एलिजिबल होते ही हैं, लेकिन ENTRANCE और SCHOLARSHIP जो है उसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया अलग अलग होता है। अगर ऐसा कोई क्राइटेरिया वहाँ पर लिखा हुआ है पहले से ही कि रेगुलर यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट या ऐसे स्टूडेंट जिन्होंने फेस टू फेस मोड में आ, किया है अपना तो उसमें IGNOU के स्टूडेंट को दिक्कत होती है और उसके लिए वो एलिजिबल नहीं होते। लेकिन बाकी सभी चीज़ों के लिए IGNOU के स्टूडेंट एलिजिबल होते हैं। IGNOU एक सरकारी यूनिवर्सिटी और सभी तरीके के सभी भारत के अंदर जितनी भी यूनिवर्सिटीज़ हैं, जितने भी कंपनीज हैं, जितने भी जॉब पोर्टल है, वो सभी IGNOU को मान्यता देते हैं। तो इस वीडियो में इतने वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर ज़रूर कीजिए।